ओम शांति। निराकार बाप, गति सदगति दाता, सूरज चांद सितारों से पार रहने वाला बेहद का बाप संगम पर ब्रह्मा तन का आधार लेकर आते हैं हमें मुरली सुनाने और नई राजधानी देने के लिए। यही एक काम शिव बाबा का है, क्योंकि बाबा अभोक्ता है इसलिए खाता पीता नहीं, ये काम ब्रह्मा का है। ये बातें आज के महावाक्यों में बाबा ने स्पष्ट की। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 15 दिसंबर 2023 के मधुर महावाक्यों को। अशरीरी शिव बाबा शरीर में क्यों आते हैं? मुरली सुनाने, राजधानी देने। कौन सी बात अच्छी रीति नोट करनी है? हर एक आत्मा को सतो रजो तमो से पास करना है। बाबा हमें वापस कब ले जाते हैं? जब हम प्योर बन जाते हैं। बाबा हमें राजयोग क्यों सिखाते हैं? जीवन मुक्ति के लिए। गीता में शिव का नाम होता तो क्या होता? सब धर्म वालों का यह शास्त्र होता। हर एक ने आकर शास्त्रों से क्या किया है और क्या नहीं। अपना धर्म स्थापन किया है, सदगति नहीं की है। सतयुग में परमात्मा को याद करें तो क्या हो? ये बातें भी समझे कि हम ब्राह्मणों को उसने रचा है। ब्राह्मणों की नई दुनिया कौन सी है? संगम की। पवित्रता बिगर क्या नहीं हो सकता? धारणा। ज्ञान में क्या करना है? चुप रहना है, बाबा को याद करना है। नए धर्म के लिए क्या नया है? नई बातें, नया ज्ञान। मायाजीत बनने का सहज साधन क्या है? सर्व प्राप्तियों से सदा भरपूर रहना। शास्त्र पढ़ने से क्या होता है? तमो प्रधान बन जाते, संसार असार होता जाता। किसको क्या कहा जाता है? पोलार को आकाश, सृष्टि के अंत को कलयुग, सृष्टि की आदि को सतयुग, सूरज चांद सितारों से पार को मूल वतन, शिव बाबा की सेना को शक्ति सेना व पांडव सेना। मनुष्य किन बातों को नहीं जानते? अहिंसा का अर्थ, वनवास का अर्थ, गौशाला का अर्थ, ब्राह्मणों की चोटी को, संगमयुगी ब्राह्मणों को, दिलवाड़ा मंदिर हूबहू शक्तियों का यादगार है। शिव बाबा संगम युग में आकर क्या बनाते हैं? सतो प्रधान, पुराने को नया, भारत को स्वर्ग, स्वर्ग के मालिक को वरने लायक।
शिव बाबा संगम युग में आकर क्या करते हैं? राजधानी देते, नई नई बातें सुनाते, सदगति का ज्ञान देते, सबका उद्धार करते, ज्ञान से श्रृंगार करते, स्त्री को स्वर्ग का द्वार बनाने की ताकत देते, गृहस्थी के तन में आकर उनके चौरासी जन्म बतलाते, गुहे गुहे बातें सुनाते, सबको वापस ले जाते, देवता धर्म स्थापन करते, राइट क्या है वह बतलाते, सहज ज्ञान और सहज राजयोग सिखलाते। क्या होने से क्या होता है? विकारों पर जीत पाने से जगत जीत बनते, माता पिता की मत पर चलने से सुख घनेरे मिलते, सर्व प्राप्तियों की भरपूरता में कमी होने से माया हिलाती, शिव बाबा को भूल औरों को याद करने से अंत में फेल हो जाते, सत्यता और निर्भयता की शक्ति साथ होने से कोई भी कारण हिला नहीं सकता। हमें किन बातों की धारणा करनी है? ज्ञान की अच्छी धारणा के लिए पवित्रता के व्रत को अपनाना है। अंतकाल है इसलिए ऐसा अभ्यास करना है जो एक बाप के सिवाय और कोई याद ना आए। दधीची ऋषि मिसल सेवा करते विकारों पर विजय प्राप्त कर जगत जीत बनना है। ये थी aj ki Murli की विशेष बातें। जो ज्ञान बाबा ने हम बच्चों को दिया है उसे धारण कर हमें सर्वगुण संपन्न देवता बनना है, लेकिन उसकी धारणा तभी हो सकती है जब हम पवित्रता के व्रत को पक्का करेंगे और अंत समय में वापस जाते समय हमें सिवाय एक बाप की याद रहे, उसका अभ्यास अभी से करना है। ओम शांति।